ये जो सारी विधियां हैं, इरीतियां हैं, उजापाथ हैं, क्या ये सब्वियर्थ हैं? यदी कोई व्यक्ति इस नदी के दूसरे किनारे पर जाना चाहें, तो वो क्या करेंगे? यदी जल गहरा नहीं है, तो वो चल कर जा सकता है, और यदी जल गहरा है, तो वो नाव की सहाईता से जा सकता है, या स्वैम पैर कर जा सकता है. जदी वो चलना ना चाहे और ना ही पैरने को तयार है और ना ही नाव ले जाने को तयार है और वो कहे कि मैं प्रार्थना करता हूं इस नदी का दूसरा किनारा स्वेम चल कर मेरे पास आजा तब तो ऐसे व्यक्त को मुर्क कहेंगे महा मुर्क इसी प्रकार जदी व्यक्ति जान्ती को अपने विवेक से मिटाएगा नहीं, तो परम आनन और मुक्ती के दूसरे छोड़ के कैसे पहुच पाएगा। चाहे वो पूजा करें, या अनुष्थान, या व्रत करें, या किसी नीती पर चलें, वो इस किनारे ही रहीगा। हमने सारे शास्त्रों को पढ़ा, उन्पे व्याख्या की, परंत जीवन के इतने जटिल सत्के को, इतनी सरल्टा से किसी ने नहीं समझाया। किसी ने नहीं समझाया। आप इस भटक्ती मानुवता को परमग्यान का माग दिखाएंगे। आप करना के सागर हो, पेबुद्ध। आप हमें अपना अनिवाई स्विकार करें। अब तंशरन अभचान मावीर, पद्धंशरन आप.... झाल झाल